जै श्री राम सभी भगतों को आप सभी का हम हार्दी स्वागत करते हैं आप हमसे प्रती दिन जुड़ते हैं और भगवान आपको सदा खुश रखे स्वस्त रखे ऐसा हमारा हिर्दे से आशिर्वाद और प्रार्थना है तो चलिए आज के टोपिक की तरफ चलते हैं आज का टोपिक है ध्यान पहली बार में ही लगेगा जो आज हम आपको यह मैथद बताएंगे वेरी इजी मेडिटेशन मैथड है यह छे बारा और चोबिस सांसों का यह प्रियोग है तो जैसा कि आप सब जानते हो सांस जीवन की नीव है सांस ही जीवन का सार है सांस से आप जो चाहिए वो पा सकते हों सांस है जब तक आस है सांस नहीं है तो आस भी नहीं है यानि कि हम भी नहीं है तो जब यह सांस ही सब कुछ है इतनी बड़ी शक्ति है तो हम इन सांसों से ही गहरे ध्यान में उतरेंगे और जब गहरे ध्यान में उतरेंगे तो जो हमारा प्रमलक्ष होता है प्रमात्मा को पाना हम उसको इसी जनम में पालेंगे आपकी सांस और थड़ आई का स्पंदन ये स्थूल है और सुख्षम है सांस जो है वो स्थूल होती है और थर्ड आई का जो स्पंदन होता है वो सुख्षम होता है इनको दोनों को ही देखा नहीं जा सकता लेकिन अनुभव किया जाता है सांस का भी और थर्ड आई पर जो स्पंदन होता है उसको भी अनुभव किया जाता है और इनके अलावा एक अतिस्वक्सम प्रक्रिया भी है उसका भी अनुभव किया जाता है हमें वहीं पहुचना है क्योंकि अतिस्वक्सम तक जब तक नहीं पहुचोगे तब तक आप अपनी मंजिल को पा नहीं सकते तो आज हम आपको ध्यान की एक ऐसी प्रिक्रिया बताएंगे जो बहुत ही सुक्षम यानि कि बहुत ही छोटी भी है और सरल भी है प्रक्रिया इस प्रकार है पहले आपको छे सांस लंबी और गहरी लेनी है ताकत जादा नहीं लगानी है लंबी गहरी ले लंबी गहरी छोड़े छे सांस गिन करके बहुत ही स्थुल प्रियोग है तो ये सांस की स्थूल प्रिक्रिया होगी, जो छे सांस आप लेंगे, ये स्थूल प्रिक्रिया, फिर जो आपने की स्थूल प्रिक्रिया की है, ये प्रिक्रिया आपकी नाभी पर ही आपको महसूस होगी, क्योंकि नाभी हमारे शरीर का मेन केंदर है, इन छे सांसों से आपक को बहुत कम अनुभव होगा क्योंकि ये स्थूल है फिर च्छे ले करके तुरंत आपको लंभी गहरी 12 सांस लेनी है लंभी लें लंभी छोड़े लंभी लें लंभी छोड़े यानि कि ये 12 सांसे आपको सुक्षम का अनुभव करवाएंगी और इसका अनुभव आपको स्थूल की वजाए दस गुना ज्यादा होगा जो स्थूल का हुए था बहुत कम अब उसकी वजाए आपका दस गुना अनुभव बढ़ जाएगा आपको अदभूत आनद आएगा दभूत शांती आएगी आप ध्यान में प्रवेश करने लग जाओगी उसके बाद आपको 24 सांस लंबी गहरी लेनी है छोड़नी है पूरी भरनी है पूरी छोड़नी है अर्थार्त जो हमने 12 सांसे बताई पहली का छे का आपको अनुभव नाभी पर होगा और फिर नाभी से चार अंगल उपर यानि आपके कलेजे पर उसका अनुभव होगा 10 गुना जैदा और फिर उसके बाद जब आप 24 लंबी गहरी लोगे छोड़ोगे तो उसका अनुभव आपको 100 गुना जैदा होगा और आपका ध्यान आपके आज्या चक्र पर पहुँच जाएगा यानि कि पहले जो स्पंदन नाभी पर हुई फिर स्पंदन आपके कलेजे में होगी और फिर वो स्पंदन आपकी पहुँच जाएगी आज्या चक्र पर आपका ध्यान ओटोमेटिक लग जाएगा आपके आग्या चक्कर पर आके टिक जाएगा क्योंकि उर्जा वहां आ गई है स्पंदन वहां पहुँच चुका है और फिर आपको अपने आग्या चक्कर पर ध्यान को लगाना है 24 सांस लेने के बाद ये प्रक्रिया आपको रोज करनी है एक बार में इसको बार बार भी कर सकते छे बारा चोविस छे बारा चोविस छे बारा चोविस और चोविस पर यदि आपका मन टिक रहा तो चोविस पर ही ध्यान को टिका दे नहीं टिक रहा तो फिर से छे बारा चोविस छे बारा चोवि तो करिये और गहरे ध्यान में प्रवेश करके उस आनंद को प्राप्त किजिए जिस आनंद को प्राप्त करने के लिए यह मन जन्मों से भटक रहा है सदियों से भटक रहा है क्योंकि आनंद ही प्रमात्मा है आनंद जिसको मिल गया समझ लो उसको सब कुछ मिल गया उसको जी जी जो है मुक्ति मिल जाती है तो उमीद करते हैं आप इस प्रिक्रिया को अपनाएंगे 612 और 24 सांसों की प्रिक्रिया को और पहले दिन से ही पहली बार में ही गहरे ध्यान में आप प्रवेस करेंगे यदि आपका कोई प्रशन है इस वीडियो से संबंदित या कोई और भी तो आप यूटूब पर कमेंट करें वहां उत्तर जरूर मिलेगा और यदि आप लाइव में हमसे जुड़ना चाहते हो तो यूटूब पर सुबह साड़े चार बजे ब्रहमूरत में प्रत्ति दिन लाइव आते हैं फ्री में वहां जुड़ें वहां पर ध्यान साधना भी सिखें और अपने प्रशनों के उत्तर भी पाएं और यूटूब और वाटसप पर पुछना चाहते हो तो 9958555054 पर मैसेज करें या ओनलाइन गुरू दिक्षा लेना चाहते हो हमसे तो भी इसी नमबर पर मैसेज करें और डिली के अगामी शीवर में आना चाहते हो जो कि 23 जून का है एक दिवसिय शिवर है उसमें आना चाहते हैं तो भी इसी नमबर पर मैसेज करें कि हम 23 जून को आना चाहते हैं हमारा नाम लिख लो क्योंकि जब तक आप पताओगे नहीं तब तक आपको नहीं बुला जाएगा सिटे लिम्टिड होती हैं लिम्टिड लोगों को बलाया जाता है तभी आपके पास इन्विटेशन और फोम बेजा जाएगा जब आप हमें लिकर भेजोगे तब वैसे तो सब कुछ हमारा निसुल्क होता है किसी चीज का कोई चार्ज नहीं है लेकिन जिन सादकों का गुरू के प्रतिभाव होता है तो वो अपनी मर्ज देते हैं सभी सादकों को प्रेम भरी जै श्री राम हसते रहो मुस्कुराते रहो जै श्री राम